हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है कि गर्मिया आ गई है और गर्मिया आते ही सबसे बरी प्रॉबलम होती है स्कीन टैनिंग की फ्रेंड्स, अगर सही वग पर इसकी केर करना सुरू कर दिया जाए तो डेफिनेटली ना सिर्फ आप टैनिंग से बज़ पाएंगी बर्कि आपके स्किन ग्लो भी करेगी तो दोस्तों, आज मैं आप सबको एक ऐसा घरेलू टिप्स पताने जा रही हूँ, जो आपकी टैन को रिमूफ करने में मदद करेगा फ्रेंड्स, इसके लिए चाहिए सबसे पहले हमें एक पोटाटो पोटाटो एक स्किन लाइटनिंग एजिन्ट है, जो डेट स्किन सेल्स को रिमूफ करने में मदद करता है इसके बाद चाहिए हमें एक नीमू, नीमू में एस्कॉर्विक एसीड पाया जाता है जो डेटनिंग के लिए काफे फायदे मन्द होता है, ये टनिंग को कम करता है तो लेट स्टार्ट दोस्तो, सबसे पहले हमें इस आलू को पील ओफ करना है पील ओफ करने के बाद इसे ग्रेट करना है और अगर आप चाहें तो इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं, मिक्सी में इसके बाद हम एक बाउल लेंगे और इस बाउल में आलू को अच्छी तरह स्कुईज करेंगे आप चाहें तो इसे मसलिन क्लोट के थ्रू भी स्कुईज कर सकते हैं, ताकि आलू का पूरा जूस निकल सके अब एक नीम्बू लें और इसे कट कर दें कट करने के बाद एक बोल लें, इस बोल में टू टू थ्री टेबल स्पून पटाटो जूस डालें वन टू ट्री पटाटो जूस डालने के बाद नीम्बू लें और नीमो के फोर टू फाइब डॉप्स जूस इसमें डालें जूस डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें इसके बाद इसे अपने हाथों पर लेकर टैनिंग पार्ट्स पर इस्तिमाल करें अब वाश करने के बाद इसे अच्छे से साफ कर लीजे झांक यू झांक यू झांक यू